Good morning students, हम लोग पढ़ने जा रहे हैं एसिड बेस एंड सॉल्ट में बेस। जैसे हम लोग एसिड में पढ़े थे कि एसिड कैसा होता है, सॉर, खट्टा होता है ना, उसी तरह बेस कैसा होता है बताइए? बेस बीटर होता है। अब आप कहेंगे बीटर कैसा होता है, तो आप समझिए मुंह में जैसे आप साबुन कभी कभी चला जाता है ना, नहा रहे हो मुंह में साबुन चला गया, जो टेस्ट लगता है उसी टेस्ट का बेस लगता है। तो बेस कैसा लगता है? बीटर टेस्ट का, ठीक है। अच्छा, बेस क्या होता है? तो जो अपना OH माइनस दे, जब वाटर में डालें तो OH माइनस दे पहला, या तो इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट करे दूसरा, या तो H plus accept करे। क्या बोल दिया मैं? इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट करे बोल दिया, क्या गलत है? इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करे। तो क्या होना चाहिए बेस के बारे में? एक तो जो लिबरेट क्या निकाले, OH माइनस इन वाटर, है ना, तो OH माइनस इन वाटर, एक तो ये है निकाल रहा हो। दूसरा क्या करे बच्चों? दूसरा इलेक्ट्रॉन पेयर, क्या डोनर, जो इलेक्ट्रॉन पेयर देना चाहे किसी को वो भी बेस होता है। और तीसरा प्रोटॉन, प्रोटॉन माने H plus acceptor, जो H plus accept करना चाहे उसको भी बेस कहते हैं। अच्छा, इसी में एक और टर्म आता है बच्चों, एल्कली। क्या आता है? एल्कली। वैसे आप लोग जानते भी हैं alkali metal, alkaline earth metal, तो helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, इसको कहते हैं एल्कली मेटल। और beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, radium को एल्कलाइन अर्थ मेटल। तो अब जरा देखिए एल्कली क्या होता है? एल्कली होता है, केवल ऊपर वाला डेफिनेशन आ जाएगा तो वही एल्कली हो जाएगा। क्या? कि which donates OH minus in water. तो एल्कली क्या होता है? जो OH माइनस वाटर में दे, OH माइनस इन वाटर, तो जो वाटर में OH माइनस दे उसको कहते हैं एल्कली। तो आप क्या कहेंगे, जैसे मैं अगर इधर लिख दूं बेस और इधर लिखूं एल्कली, ठीक है, तो आप जरा देखिए एल्कली क्या क्या होंगे। KOH alkali, NaOH alkali, calcium hydroxide alkali. अब समझ रहे हैं, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एल्कली, ये सब पानी में क्या देंगे, OH माइनस देंगे। Barium hydroxide alkali. अच्छा, KOH base, NaOH base, ammonia base, electron pair होता है। अब ये थोड़ा सा आप लोग और ज्यादा पढ़ेंगे तब समझेंगे कैसे इलेक्ट्रॉन पेयर होता है। अभी जान लीजिए कि होता है बेस, लेकिन ये एल्कली नहीं होगा। ठीक है, तो इस तरह के और भी कई एग्जांपल्स आपको मिल सकते हैं। जैसे मैं कहूं Cl minus, तो Cl minus क्या कर सकता है, इलेक्ट्रॉन अपना किसी को दे सकता है या H ले सकता है, तो क्या है, बेस, लेकिन ये एल्कली नहीं होगा। तो आप इस तरह से फिलहाल समझ लीजिए, एक लाइन लिख लीजिए, all alkalis are base but all bases are not alkali. All alkalis are base but all bases are not alkali. ठीक है, चलिए आगे बढ़े। देखिए हम लोग बेस को आगे बढ़ा रहे हैं। अच्छा, अगर आपसे एक क्वेश्चन पूछे, आइए एक क्वेश्चन हम लोग कर लें। क्वेश्चन ये है कि वेदर CaO is alkali और बेस, है ना, एक बढ़िया क्वेश्चन है। CaO alkali है कि बेस है? अब देखने में क्या लग रहा है, CaO के पास OH है क्या? नहीं। लेकिन आइए देखिए, जब आप रिएक्शन कराते हैं ना वाटर से, जब CaO को वाटर में डालते हैं तो वाटर में डालने पे क्या होता है, ये CaO बनाता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड अपने आप ब्रेक होता है कैल्शियम में और OH माइनस में। तो OH माइनस निकला कि नहीं, इसलिए ये क्या है, एल्कली, और बेस तो है ही है, तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा, बोथ। आंसर क्या होगा, बोथ। ठीक है, अच्छा अब थोड़ा सा प्रॉपर्टी देखते हैं हम लोग बेस का, प्रॉपर्टीज ऑफ बेस।
अब देखते हैं थोड़ा सा प्रॉपर्टीज ऑफ बेस। तो आइए प्रॉपर्टीज ऑफ बेस, तो क्या क्या बेस की प्रॉपर्टी होती है। पहला अभी हम लोग देखें कि टेस्ट कैसा होगा, बीटर टेस्ट। टेस्ट कैसा होगा? Bitter test. हमने बताया ना अभी कि आप साबुन को जब नहा रहे होंगे, अगर गलती से मुंह में चला गया तो देखिए, नहीं तो थोड़ा सा देख ही लीजिए चाट के, है ना। तो बीटर टेस्ट। सेकंड क्या है? सोपी टच। जैसे कितना सॉफ्ट होता है जब साबुन को आप टच करते हैं तो बेस टच करने में वैसा ही लगता है, सोपी टच। ठीक तो बहुत स्मूथ सोपी टच होता है। तीसरा बेस का क्या होता है खास बात? Good conductor of electricity, good conductor of electricity, good conductor of electricity, ये तीसरा है। और चौथा क्या है बच्चों? Corrosion action. इसका कोरोजन एक्शन होता है। कोरोजन एक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, क्या नाम होता है? कोरोजन समझते हैं ना, किसी चीज को वो खराब कर दे, हम रस्टिंग वाले में बताए भी थे, तो उसी को कास्टिक भी बोलते हैं। तो ये कास्टिक इन नेचर यानी हाईली कोरोसिव इन नेचर। क्या होता है? कास्टिक, या इसी को क्या बोलते हैं? हाईली कोरोसिव इन नेचर, है ना। आप देखिए जो लोग कपड़ा धोते हैं हाथ से ज्यादा धोएंगे ना, तो अगर 3-4 घंटे धो दे तो हाथ क्या होता है? कोरोसिव, जगह जगह लगेगा, ये कट गया है, हाथ फूल जाएगा और लगेगा ना, तो उसी को कहते हैं। तो इसीलिए आप ये भी जानते होंगे NaOH का नाम भी क्या है? कास्टिक सोडा बोलते हैं कि नहीं? अरे बोलते हैं ना कास्टिक सोडा। उसी तरह से KOH, इसको क्या बोलते हैं? Caustic potash. तो ये कॉमन नेम जो है बच्चों, ये भी आपको जानना होगा, कास्टिक सोडा या कास्टिक पोटास, ये कॉमन नेम है, ये भी जानना जरूरी है। ठीक, चलिए आगे बढ़े। अब हम लोग देखेंगे बेस का रिएक्शन। तो आइए देखते हैं रिएक्शन ऑफ बेस।
Reaction of base, base कैसे रिएक्शन करते हैं, रिएक्शन ऑफ बेस। देखिए बेस कैसे रिएक्शन करते हैं। पहला तो एयर से। अब एयर में क्या क्या है, ऑक्सीजन तो उससे करता नहीं है, नाइट्रोजन उससे भी नहीं करता, हाइड्रोजन उससे भी नहीं करता, किससे करता है? CO2 से। क्यों CO2 से? क्योंकि जितने नॉन CO2 क्या है, कार्बन का ऑक्साइड, कार्बन क्या है, नॉन मेटल। जितने नॉन मेटल के ऑक्साइड होते हैं सब कैसे होते हैं, एसिडिक। एसिड से बेस रिएक्शन करेगा, ठीक है। आप लोग ऐसे देखिए ना, जैसे घर में चूना, तो घर में चूना जो होता है वो क्या होता है, उसका फॉर्मूला क्या है, जो हम घर में चूना लगाते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। और वो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्या है, बेसिक नेचर का। तो वो धीरे धीरे क्या करता है, एसिड यानी CO2 acid से रिएक्शन कर लेता है और क्या बना लेता है, कैल्शियम कार्बोनेट और वाटर। तो वाटर तो उड़ जाता है वेपराइज होके, ठीक है, और कैल्शियम कार्बोनेट बच जाता है। यही कैल्शियम कार्बोनेट जो हमारा चौक है वही हमारे दीवार के लिए, उसी का परत बाद में वही बन जाता है, है ना। तो कैल्शियम कार्बोनेट। उसी तरह अगर आप कुछ और ले लें, जैसे मान लीजिए NaOH, NaOH अगर आप कहिए CO2 से रिएक्शन करके क्या बनाएगा, तो ये भी वही बनाएगा, सोडियम कार्बोनेट और वाटर। जैसे एसिड और बेस मिलते हैं ना, ये एसिड वो बेस और साल्ट बनाते हैं और वाटर, बिल्कुल वही ये है। हाँ ठीक है कि बैलेंस नहीं है, वो आप लोग देख लेंगे, वो तो समझदार है। तो इस तरह से जितने भी नॉन मेटेलिक ऑक्साइड हैं, सारे नॉन मेटेलिक ऑक्साइड अगर एयर हैं, जैसे एयर में SO2 होता है वो भी रिएक्शन करेगा, एयर में SO3 होता है वो भी रिएक्शन करेगा, ठीक है, N2O3 है वो भी रिएक्शन करेगा। तो जितने नॉन मेटेलिक ऑक्साइड हैं सब के सब बेस से रिएक्शन करते हैं। Second, with ammonium salt, with ammonium salt.
अच्छा, एक चीज और, अगर कोई केवल YouTube से मेरा वीडियो देख रहा है, मैंने 10th वाले olympiad वाले बच्चों की बात कर रहे हैं, और वो फाइनेंशियल अगर वीक हो, उनको दिक्कत हो, तो वो क्या करे, हमारा ऐप डाउनलोड कर ले, momentumEducation वाला ऐप, ठीक है, और वो chemistry जो है 10th वाली chemistry में उसको हम फ्री में एंट्री दे देंगे, वो पढ़े। पढ़ने वाले बच्चों के लिए कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। खैर, सेकेंड हम लोग देख रहे हैं विद अमोनियम साल्ट। इसमें क्या होता है बच्चों, ये है एल्कली, एल्कली माने कोई बेस, और वो एल्कली क्या कर रहा है, अमोनियम, किसी भी अमोनियम साल्ट से रिएक्शन कर रहा है। तो आज जान लीजिए कि वो क्या बनाएगा, साल्ट, वाटर और अमोनिया। क्या बनाएगा, अमोनिया गैस निकालेगा। जैसे एग्जांपल मान लीजिए मैं आपसे कहूं कि हमारे पास है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, और आप करिए क्या, अमोनियम क्लोराइड से रिएक्शन कराइए। तो देखिए मैग्नीशियम क्या करेगा, साल्ट क्या बनेगा, यहाँ क्लोरीन है तो जाहिर सी बात है क्लोरीन का ही साल्ट बनेगा, तो क्या बनेगा, MgCl2 बना। और साथ में हमने जो बताया वो आप जान ही लीजिए क्या, वाटर और अमोनिया तो निकलेगा ही निकलेगा, ये तो कसम खा लीजिए। तो थोड़ा सा बैलेंस करना होगा, वो तो आप लोग कर लेंगे, हम लोग पहले ही चैप्टर में पढ़ चुके हैं, तो ये आप लोग कर लेंगे, ठीक है। अच्छा, एक और चीज होता है, जब आप लैब में प्रैक्टिकल में पढ़ते हैं ना, मैंने लैब में, तो एक चीज होता है नेस्लर रिजेंट, ये भी आपके olympiad के लिए इंपॉर्टेंट है। क्या होता है, नेस्लर्स रिएजेंट। क्या होता है नेस्लर रिएजेंट? नेस्लर रिएजेंट होता है अल्कलाइन सॉल्यूशन ऑफ K2HgI4। क्या होता है, अल्कलाइन, अल्कलाइन माने NaOH KOH कुछ भी हो, सॉल्यूशन ऑफ K2HgI4। अब आप लोग जैसे बड़े होंगे जब 12th में जाएंगे तो ये भी कहेगा नेस्लर रिएजेंट का IUPAC name बताइए, तो आपको ये भी बताना पड़ता है कि पोटेशियम टेट्रा आयोडाइडो, है ना, मर्क्यूरेट, इस तरह से, इस तरह से नाम देना पड़ता है। खैर, अभी हम लोग ये देख रहे हैं अल्कलाइन सॉल्यूशन ऑफ K2HgI4। ये करता क्या है, जैसे किसी बेस के पास हम ले जाते हैं ना नेस्लर रिएजेंट को, तो वो क्या करता है, ब्राउन PPT देता है। तो ये आपको पहचानने का भी तरीका है। अगर कोई कहे आपसे कि अमोनिया, ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड किसी अमोनियम साल्ट से रिएक्शन किया कि नहीं, कैसे पता चलेगा हमें? तो आप रिएक्शन करा लीजिए और यहां क्या करिए, इसके मुंह पे यहां मैं लिख दे रहा हूं रिएक्शन ही K2HgI4, ये तो रहेगा ही रहेगा ना, और यहां जहां से ये गैस निकल रहा है अमोनिया गैस, बिल्कुल वहीं पर ये रख दीजिए। तो इसमें पहले से क्या है, KOH, तभी तो एल्कलाइन सॉल्यूशन है। तो ये करेगा क्या, अमोनिया और KOH से ये रिएक्शन करेगा और एक नया कंपाउंड बनाएगा। अब नया कंपाउंड का फिर से नाम जो है कोऑर्डिनेट कंपाउंड होता है। आप लोग तो ऐसे ही बस लिख लीजिए कि एक कंपाउंड बनेगा और KI और वाटर निकलेगा। अब उसके बारे में हम ज्यादा वो नहीं कर रहे हैं, बस ये जान लीजिए कि ब्राउन PPT बनेगा, ब्राउन PPT। तो हम समझ गए अच्छा रिएक्शन हो रहा है, अमोनिया गैस निकल रहा है, ठीक है। खैर हम थोड़ा आगे जा रहे हैं, आगे मतलब चले जाएंगे, इसलिए हम यहीं रुक रहे हैं। क्या था सेकंड रिएक्शन था हमारे बेस का विद अमोनियम साल्ट, मिटा दें। चलिए आप लोग पॉज करके लिखिएगा। और अगर कोई 11th 12th का बच्चा भी ये वीडियो देख रहा हो, जरूर देखे, 10th का सारा वीडियो जरूर देखे, क्योंकि ये देख लेंगे तो आपका 11th 12th और बढ़िया से तैयार होगा, है ना। सेकेंड थर्ड ना, थर्ड रिएक्शन विद acids, ये तो हम लोग पहले से देख चुके हैं। क्या रिएक्शन विद एसिड क्या देखे हैं हम जानते हैं, कोई भी बेस होगा एसिड के साथ रिएक्शन करेगा, साल्ट बनाएगा और वाटर बनाएगा। कहां देखे थे? एसिड वाले में। मैं एग्जांपल दे दूं, ये है NaOH, ये है HNO3, क्या बनेगा NaNO3, NaNO3, इसको क्या बोलते हैं, चिली सॉल्ट पीटर, और क्या बनेगा वाटर। अगर आप ले लीजिए मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, साथ में ले लीजिए H2SO4, क्या बन जाएगा मैग्नीशियम सल्फेट और वाटर। अगर आप ले लीजिए, समझ रहे हैं ना, आप कुछ भी मतलब ले लीजिए, अगर आप ले लीजिए एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड, साथ में ले लीजिए HCl, तो AlCl3 और वाटर। बैलेंस में नहीं कर रहा हूं, वो बाद में आपको। तो ये आप लोग जानते हैं कि एसिड के साथ रिएक्शन करके क्या बनाएगा। और लास्ट रिएक्शन विद मेटल, मिटा दूं तो last reaction with metal, reaction with metal, तो लास्ट मेटल के साथ क्या होता है, जब भी मेटल के साथ रिएक्शन करता है तो एक साल्ट बनाने के बाद हाइड्रोजन गैस जरूर निकालेगा, तो जरूर निकालेगा। अगर आप NaOH के साथ जिंक का रिएक्शन करा रहे हैं तो क्या बनता है, Na2ZnO2, sodium zincate. क्या बोलते हैं, सोडियम जिंकेट, और हाइड्रोजन गैस जरूर निकलेगी। ठीक है, देखिए आप लोगों को थोड़ी बहुत जो दिक्कत आएगी ना वो इन्हीं सब में आएगी कि जिंकेट कैसे हम समझें कि क्या होगा नहीं होगा, इन्हीं सब में थोड़ी बहुत दिक्कत आएगी, बाकी ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। आप बस बार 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 इन वीडियोस को देखते रहिए, ठीक है, और घर पे कुछ क्वेश्चंस वगैरह करिए, जो नहीं आ रहा है आप पूछिए। चलिए आगे, क्लासिफिकेशन ऑफ बेस। इसके बाद ये बेस खत्म हो जाएगा और फिर हम लोग एसिड बेस कंबाइन पढ़ेंगे। Classification of base, classification of base, देखिए जरा क्लासिफिकेशन ऑफ बेस क्या है, कितने तरह के बेस हम लोगों को देखना है। पहला स्ट्रॉन्ग बेस और दूसरा, ठीक है, माने आप उसको भी ऐसे कर रहे हैं, आप ऐसे मत लिखिए, लिखिए पहला ऑन the basis of, आप लिखिए on the basis of strength, on the basis of strength, ठीक है। तो देखिए पहला स्ट्रॉन्ग बेस और दूसरा वीक बेस, बिल्कुल वैसे ही जैसे एसिड पढ़े थे ना वही डेफिनेशन होगा। तो क्या लिखेंगे स्ट्रॉन्ग बेस में? स्ट्रॉन्ग बेस में भी वही कि completely dissociated in water. तो वाटर में जो कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाए, कौन कौन से बेस होते हैं जो कंप्लीटली डिसोसिएट होते हैं, तो कुछ कुछ का तो नाम जान लीजिए, जैसे NaOH, KOH, RBOH, CSOH, Calcium hydroxide, strontium hydroxide, barium hydroxide. कुछ याद रख लीजिए, जैसे आप लोगों को हमने बताया था जब कोई कहे स्ट्रॉन्ग एसिड तो दो चार एसिड जान लिए, HCl, HNO3, HI, HBr जो भी। उसी तरह जब कोई बेस की बात कहे तो दो चार बेस भी जान लीजिए जो स्ट्रॉन्ग होते हैं। उसी तरह से दूसरा क्या होता है बच्चों, वीक बेस। और वीक बेस क्या होगा, वीक बेस क्या होगा, तो वीक बेस होता है which are feebly dissociated. आप लोग ये लिखते भी जाइएगा, which are feebly या नेग्लिजिबली डिसोसिएटेड इन वाटर। तो आपका जैसे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हुआ, जैसे अमोनियम हाइड्रोक्साइड हुआ, ये सब क्या हैं, ये सब वीक बेस में आते हैं। एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड हुआ, ये सब वीक बेस में आते हैं। ठीक है, तो एक तो ऐसे देखते हैं, दूसरा हम लोग कैसे देखते हैं, on the basis of concentration. On the basis of, दूसरा लिखिए on the basis of concentration. तो on the basis of concentration कैसे लिखते हैं, एक लिखेंगे कंसंट्रेटेड बेस, ये तो बिल्कुल अभी कंसंट्रेटेड बेस, और दूसरा लिखेंगे डाइल्यूट बेस। कंसंट्रेटेड बेस और डाइल्यूट बेस। क्या होगा कंसंट्रेटेड बेस? तो देखिए, अगर वाटर में बेस मिलाए, वाटर बेस के कंपेयर में बहुत कम है, बेस ज्यादा है तो बोलते हैं कंसंट्रेटेड, अगर वाटर ज्यादा है तो डाइल्यूट। ये कंपेयर के बेसिस पे होता है। ठीक है, तो आपको केवल डेफिनेशन जानना है, आप किताब में से लिख भी सकते हैं। तो कंसंट्रेटेड बेस क्या होगा? Concentrated base is one which has high percentage of base as compare to water, and dilute base में less percentage of base as compare to water. तो ये डाइल्यूट और वो होता है। तीसरा क्या होता है बेस का? On the basis of acidity of base, on the basis of acidity of base. ये फास्ट मैं इसलिए चल रहा हूं कि एसिडिटी में ये सब चीज हम लोग पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो जो लोग केवल यही वीडियो देख रहे हैं वो एसिड वाला भी एक बार जरूर देखें। ऑन the basis of, और अब मैं इसके डिस्क्रिप्शन में पुराने वाले वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप लोग वो देख सकते हैं। On the basis of acidity of base, ये क्या होता है? एसिडिटी मतलब कि वो बेस कितना OH दे रहा है या कितने H plus से रिएक्शन कर रहा है। तो अगर एक H plus ले रहा है तो उसको कहते हैं मोनो एसिडिक बेस, दो ले रहा है डाई एसिडिक बेस, तीन ले रहा है ट्राई एसिडिक बेस। ठीक है, एसिड के जैसे। तो एक क्या होगा, पहला मोनो एसिडिक बेस। क्या होगा? Mono acidic base. कोई पूछे क्या होता है तो आप कहेंगे जो एक OH दे या एक H plus ले। जैसे NaOH है, एक HCl से रिएक्शन किया और क्या बनाया, NaCl और वाटर, तो इसको क्या बोलेंगे? Mono acidic base. बिल्कुल इसी तरह di acidic base, di acidic base ये क्या होगा? नाम से ही क्लियर है, जो दो OH दे, तो आपका मान लीजिए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है। अब आप देखिए इसको NaOHCl से रिएक्शन करना हो तो ये दो HCl से करेगा और दो HCl से रिएक्शन करके ऐसे बनाएगा, तो दो से कर रहा है इसलिए इसको क्या बोलेंगे? Di acidic base. और उसी तरह से अलग अलग हो सकता है tri acidic base, tri acidic base और ट्राई एसिडिक बेस, जैसे एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड। तो एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड अगर यही HCl से कर रहा है तो 3 HCl से करेगा और बनाएगा AlCl3 और वाटर, तो इसको क्या बोलेंगे? Tri acidic. तो इस तरह से बच्चों हम लोग जैसे एसिड का टाइप पढ़े वैसे ही ये सब भी है बेस के टाइप्स, ठीक है। जैसे एसिड के टाइप पढ़े बिल्कुल उसी तरह से हम लोग बेस का टाइप भी पढ़ेंगे, मैंने पढ़ रहे हैं। अब लास्ट में जो जो हम लोग एसिड में पढ़े थे आपको याद होगा, लिटमस पेपर कैसे कैसे टेस्ट हैं। तो एसिड में क्या होता था, लिटमस पेपर को वो क्या करता था, क्या करता था? ब्लू को रेड में कन्वर्ट करता था। मैं एक बड़ा अच्छा ट्रिक बताया था, तो जो ये वीडियो देख रहे हैं वो जरूर उसको देखें, मैं बताऊंगा नहीं अभी, उसको जरूर देखें, बहुत जबरदस्त ट्रिक है। तो क्या करेगा ये बेस, क्या करता है? बेस उल्टा करता है। वो क्या करता है? ब्लू को रेड में, तो ये रेड को ब्लू में कर देगा लिटमस पेपर को। एक्चुअली एल्गी लाइकेन्स और एक और कुछ होता है, उसी से लिटमस पेपर बनता है, उधर हमें खैर नहीं जाना है ज्यादा। तो ये क्या करता है, एक्चुअली लिटमस पेपर जो है ना डिस्टिल्ड वाटर में पर्पल कलर का रहता है, लेकिन उसका कलर हम लोग चेंज कर लेते हैं और वो एसिड या बेस के साथ कलर चेंज करता है। हमने बता चुके हैं पिछले क्लास में इंडिकेटर वाले में। तो खैर बेस क्या करता है, लिटमस पेपर को ब्लू कर देगा, ठीक है। फिनोल्फथैलिन बेसिक में क्या होगा, पिंक हो जाएगा। जैसे जैसे हम वहां पढ़े हैं ना वैसे मिथाइल ऑरेंज, तो जो जो एसिड में रहेगा उसका उल्टा यहां हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस क्लास को हम यहीं खत्म करते हैं। आप लोग बेस के भी बारे में जान गए, अगले क्लास में एसिड और बेस को मिला के उनकी थ्योरीज हम लोग पढ़ेंगे। तो बच्चों खूब मन से पढ़िए, कोई भी दिक्कत हो कोई भी दिक्कत हो आप हमसे डायरेक्ट पूछ सकते हैं, आप कमेंट बॉक्स में अपनी बात कह सकते हैं, मैं जरूर समय निकाल के रिप्लाई करूंगा। ठीक है बच्चों, thank you.